हरे कृष्णा बच्चों, सुप्रभात। आज पढ़ेंगे पाठ छः, धरती को बुखार। राजू नाम का एक लड़का था, वह अब की तरह ही स्कूल जाता था। रोज की तरह आज भी उसे लेने के लिए उसकी माँ स्कूल आई। माँ को देखते ही राजू दौड़कर उससे लिपट गया और हैरानी से बोला, माँ माँ, धरती को बुखार हो गया है। यह सुनकर माँ हँसी और बोली, क्या कहा तुमने, धरती को बुखार हो गया? हाँ माँ, और मैडम बोल रही थी कि इसी तरह धरती का बुखार बढ़ता रहा तो हम भी बीमार हो जाएँगे। राजू की बात अभी खत्म भी नहीं हुई थी कि खत्म भी नहीं हुई थी कि स्कूल से घर तक रास्ता खत्म हो गया और माँ अपने घर के कामों में लग गई। लेकिन राजू का दिमाग तो इसी उलझा रहा, धरती बीमार है तो हम भी बीमार हो जाएँगे, फिर क्या होगा। इस उलझन की धमा चौकड़ी में कब रात हो गई, राजू की गहरी नींद में सो गया, पता नहीं चला। रात के अंधेरे में किसी ने राजू को हिलाया, राजू उठो। राजू उठा और देखा सामने एक गोल सी आकृति थी जिसका चेहरा मुरझाया हुआ था। राजू ने पूछा, तुम कौन हो? मैं धरती हूँ, मुझे बुखार है। तुम्हें कौन सा बुखार हुआ है? मलेरिया, डेंगू। मुझे तो प्रदूषण बुखार है। प्रदूषण बुखार, ये कौन सा बुखार है? यह बहुत खतरनाक बुखार है। यह बुखार कैसे होता है? राजू ने पूछा। चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें बताती हूँ कि यह बुखार कैसे होता है। राजू ने धरती को अपने हाथ पर बिठाया और घर से बाहर ले गई। फिर सड़क पर दौड़ती गाड़ियों, कल कारखानों से निकलते धुएँ की ओर इशारा करते हुए बोली, इनके धुएँ इनके धुएँ से मुझे सांस लेने में तकलीफ होती है। फिर सूखे व खाली मैदानों की ओर, ये देखो, ये सारे पेड़ काट दिए गए हैं। अब यहाँ बड़े बड़े कारखाने, इमारतें बना दी जाएगी। अंधाधुंध पेड़ कटने से ही बारिश कहीं कम होती है तो कहीं इतनी ज़्यादा कि वहाँ बाढ़ आ जाती है। पेड़ कटने के कारण मुझे छाया नहीं मिल रही है और मैं तपती जा रही। इन्हीं सब कारणों से मुझे प्रदूषण बुखार हो गया। अगर इसी तरह मेरा बुखार बढ़ता गया तो मैं धीरे धीरे तुम लोगों लोग भी बीमार पड़ जाओगे। एक समय ऐसा आएगा कि सांस लेने के लिए तुम लोग ऑक्सीजन लगाकर घूमोगे। यह सब सुनकर राजू डर सा गया और फिर हड़ हड़बड़ाते हुए बोला, फिर तुम यहाँ क्या कर रही हो? जल्दी किसी डॉक्टर के पास जाओ और अपना इलाज कराओ। धरती बोली, मेरे डॉक्टर तो तुम लोग ही मेरी बीमारी की दवा। मैं पेड़ पौधे, यदि तुम लोग पेड़ पौधे लगाओगे तो उनकी ठंडक धीरे धीरे मेरा बुखार उतर जाएगा, मैं फिर से हरी भरी हो जाऊँगी। साथ ही साथ तुम लोगों को मुझमें मौजूद चीज़ों जैसे हवा, पानी, बिजली, कागज़, कोयले का सही उपयोग करना होगा। मुझे साफ और सुंदर बनाए रखना होगा। इतने में राजू की नींद खुल जाती है और उसे पता चलता है कि एक सपना देख रहा है। तभी उसकी माँ कमरे में दस्तक देती हुई बोली, बेटा चलो अब उठो। राजू आंखें मलते हुए उठा और माँ को अपना सपना सुनाते हुए बोला, आज माँ, आज रविवार है और स्कूल की भी छुट्टी है। आज हम अपने घर के आसपास कुछ पौधे लगाएं। ऐसा करने से धरती को ठंडक मिलेगी और उसका बुखार उतर जाएगा। फिर क्या था, राजू ने माँ के साथ मिलकर कई पौधे लगाए। राजू का काम भी यहीं खत्म नहीं हुआ। उसने एक बड़ा सा बैनर बनाकर लगाया जिस पर लिखा था, पेड़ पौधे लगाओ धरती बचाओ। यह देखकर धरती मुस्कुराई और मन ही मन बोली, पेड़ पौधे प्रदूषण बुखार की दवा। यदि राजू की तरह सभी लोग पेड़ पौधे लगाकर दूसरों को भी जागरूक करें तो मुझे भी कभी प्रदूषण बुखार नहीं होगा। किसने किससे कहा लिखिए। क्या कहा तुमने? धरती को बुखार हो गया है, माँ ने राजू से कहा। प्रदूषण बुखार, ये कौन सा बुखार है? राजू ने धरती से कहा। मैं तुम्हें बताती हूँ यह बुखार कैसे होता है, धरती ने राजू से कहा। दिए गए प्रश्नों के उत्तर कुछ शब्दों में लिखिए। राजू के सपने में कौन आया? धरती। धरती को कौन सा बुखार हुआ था? प्रदूषण बुखार। धरती ने अपनी बीमारी की दवा किसे बताया? पेड़ पौधों को। राजू ने किसकी मदद से पेड़ पौधे लगाए? माँ की। दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। धरती ने राजू को क्या क्या दिखाया? उत्तर है, धरती ने राजू को सड़क पर दौड़ती गाड़ियों, कल कारखानों से निकलता धुआं, सूखा हुआ खाली पड़ा मैदान, कटे हुए पेड़ आदि चीजें दिखाई। अगला प्रश्न, धरती को प्रदूषण बुखार कैसे हो गया था? अंधाधुंध पेड़ कटने से बारिश कहीं कम होती है तो कहीं इतनी ज़्यादा कि वहाँ बाढ़ आ जाती है। पेड़ कटने के कारण धरती को छाया नहीं मिल रही है और वह तपती जा रही है। इन्हीं सब कारणों से उसे प्रदूषण बुखार हो गया। अगला, धरती का बुखार ठीक करने के लिए राजू ने क्या क्या किया? धरती का बुखार ठीक करने के लिए राजू ने माँ के साथ मिलकर कई पौधे लगाए और एक बड़ा सा बैनर बनाकर लगाया जिस पर लिखा था, पेड़ पौधे लगाओ धरती बचाओ, ताकि दूसरे लोग भी जागरूक हो सके। अगला, राजू द्वारा किए गए काम को देखकर धरती मन ही मन क्या बोली? पेड़ पौधे प्रदूषण बुखार की दवा। यदि राजू की तरह सभी लोग पेड़ पौधे लगाकर दूसरों की को भी जागरूक करें तो मुझे भी कभी प्रदूषण बुखार नहीं होगा।
अरे निकाल दे बेटा कोई आता जाता अच्छा नहीं लगता निकाले नए नए टाइम में बच्ची वो मेरे नाम क्या है।
धन्यवाद। हरे कृष्णा।